नमस्कार दोस्तो बेरा नाम है दिनेश और आप सब का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पे दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आईडी कार्ड या पहचान पत्र क्या होता है किसी कमपनी को आईडी कार्ड की क्यों जरुवत होती है आईडी कार्ड के बेनफिट्स क्या क्या होते हैं और एक सिक्यूटी कार्ड के कार्चेत्र में आईडी कार्ड चेक करने का तरीका क्या होता है तो चलिए शुरुवात करते हैं आज का वीडियो आईडी कार्ड या पहचान पत्र क्या होता है जैसे की नाम से ही जाईर है ID कार्ड या पहचान पत्र कोई भी कार्ड या डोकुमेंट होता है जिससे उस व्यक्ति की पहचान सम्भधी जानकारी रहती है उसे ही हम ID कार्ड कहते हैं जैसे उसका फोटो, कमपनी का नाम, करमचारी संख्या ऐसी कोई भी जानकारी जिससे हम उस आदमी की पहचान कर सकते हैं उसे ही हम ID card कहते हैं ID card की design और बनावाट company के हिसाब से या जिसने उसको जारी किया है उसके हिसाब से अलग-अलग होती है कहीं उसमें किसी company के specific logo होता है कोई design हो सकता है कोई कपड़े का भी हो सकता है या metal का हो सकता है plastic का हो सकता है सो तरह-तरह के होते हैं मगर जो उनका purpose है वो एक ही रता है कि उस आदमी की पहचान बताना जैसे मैंने बताया ID card से हम किसी की पहचान कर सकते हैं ऐसे में एक company में जहां बहुत सारे लोग काम करते हैं company को अपने employer की पहचान करने का सबसे easiest way या सुगम तरीका है वो है ID card किसी भी company को ID card जारी करने का उद्ध से इसलिए होता है ताकि उसके company में आने वाले हर विक्ति की पहचान हो सके और company safe और secure रहे आज के वर्तमन समय में ID card का महत्व बहुत जादा है आज कोई भी काम हम बीना पहचान पत्र के ID card के करना बहुत ही मुश्किल है जब यह ID card हमारे देश में नहीं थी तो कितनी तरह की गड़बड़ियां आती थी उधारन के तोर पे जब भारत में भोटर ID card का प्रचलन नहीं था तो election के समय कितनी तरह की गड़बड़ियां होती थी मगर आज के date में हमारे पास पहचान पत्र करने का तरह तरह के तरीके हैं जैसे pen card है, आधार card है, ID card है यह जो भी है सब एक तरह की पहचान है, जो हमें कहीं भी हम जाते हैं, किसी office में जाते हैं तो वहाँ आपने आपको हम सत्यापित करते हैं, हम आपने आपको स्थापित करते हैं कि हम ही वही person है, जो इस ID card में लिखा हुआ है अब हम जानेंगे benefits of ID card, ID card के क्या-क्या फाइदे हैं ID card से जो पहला फाइदा है, वो है increased security, बड़ी हुई सुरच्छा ID card हमारे लिए लोगों को अलग करना और पहचानना असान बनाता है ID card किसी भी company में अनोतराज entry या चोरी की जोकिम को खम करता है ID card को उपयोग कुछ छेत्रों यहां तक की कुछ सूचनाओ तक पहुंच को भी प्रतिबंदित करने के लिए किया जा सकता है ID card के माध्यम से हम किसी व्यक्ति को पहचान सकते हैं कि वो employee है, visitor है, vendor है या कोई company का client है, या कोई और है और हम उस building में उनको कहा तक भेजना है, कहा तक allowed है यह सब हम ID card के माध्यम से ही पहचान कर सकते हैं तो दोस्तों हम जानगे होंगे कि ID card के माध्यम से किसी भी company या office की सुरक्षा कैसे बढ़ जाती है ID card से जो दूसरा फाइदा है, वो है support during emergency आपात इस्तिती में साहता, उधारन के तोर पे अगर कोई व्यक्ति कहीं जा रहा है और जाने के करम में उसके साथ कोई घटना हो जाए, कोई दूर घटना हो जाए या वो बिमार हो जाए, ऐसे में लोग साहता के लिए सामने आते हैं तो ID card के माध्यम से वो लोग उस व्यक्ति के पहचान करते हैं और ID card में लिखे किसी contact number या सुपचिंतको का number जो रहता है उससे वो संपर्ख स्थापित करके घटना की जानकारी उनको देते हैं ऐसे में ID card किसी भी emergency situation या अपात इस्तिती में हमें बहुत साहता परदान करती है ID card से जो तीसरा फाइदा है वो है company moral अपनी company में अपने सहकर्मियों के साथ एक जैसा ID card पहनने से करमचारी एक दूसरे से अधिक चुड़ाव महसुस करते हैं वो feel करते हैं कि हम सब एक ही जगा एक ही team जैसा काम करते हैं इसस에 team work की भावना भी बढ़ती है और जैसा हम जानते हैं कि किसी भी company office या कार्षतर में जब teamwork की भावना होती है तो वो company बहुत ही अच्छा से काम करती है और उसका business बहुत अच्छा होता है और इससे company का moral बढ़ता है इसलिए ID card से जो तिसरा फाइदा है वो है company moral Benefit number 4 है branding Branding से मेरा मतलब है जब आप किसी company की ID card पहनते हैं तो इससे उस company का ID card की marketing होती है उसका छबी बनता है और वैसे ही उस company के माध्यम से आप अपने आपको brand कर सकते हैं For example, अगर आप किसी loan लेने के लिए किसी bank में जाते हैं तो bank बाकी जानकारियों के अलावा ये जानकारी भी आप से लेता है कि आप किस company में काम कर रहे हैं इसके लिए वो आपकी ID card की जाच करता है ऐसे में हम अपने ID card के माध्यम से हम अपने company के बारे में bank को बताते हैं और bank वो ID card चेक करने के बाद हमें loan देने के लिए सहमत होता है ऐसे ही ID card हमें मदद करता है बहुत सारे आधिकारी या digital platform में अपने आपको परजनी दितर करने का और अपने आपको brand करने का ID card कितने तरके होते हैं वैसे तो ID card का कहीं वर्गिकरन नहीं किया गया है फिर भी समझने के लिए ID card मुखे तो दो तरके होते हैं पहला है सरकार दूरा जारी किया गया अचानपत्र या I.D. Card और एक गैर सरकारी ID कार्ड सरकार द्वारा जारी किया किया कोई भी ID कार्ड को हम government ID कार्ड या government ID proof कहते हैं जैसे आदार कार्ड है, बोटर ID कार्ड है, पैन कार्ड है, रासन कार्ड है, पासपोर्ट है ऐसे कोई भी ID कार्ड जिसमें भारत सरकार या राजे सरकार जारी करता है उसे हम government ID कार्ड कहते हैं इसके लावा अगर कोई company या संस्ता जो ID कार्ड जारी करती है उसे हम organization ID कार्ड या company ID कार्ड या संस्तान का ID कार्ड कहते हैं दोनों तरग के ID काड़ों का अपना-पना मातू होता है और उसका अपना-पना acceptance level होता है आसा है दोस्तों अभी तक आप जानगे होंगे कि ID काड या पहचानत पत्र क्या होता है किसी कंपनी को ID काड की जरुवत क्यों होती है ID काड के क्या-क्या benefit है और ID काड कितने तरके होते है तो दोस्तों अब हम जानेंगे Beijing Control गाड को अपने कारे चेत्र में ID काड कैसे चेक करना चाहिए और चेक करने के समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए Security के duty में सबसे जो महपून काम है वो है ID काड चेक करना Security काड को ID काड चेक करने का तरीका पता होना चाहिए Security के कारे चेत्र में जुड़े होए लोगों को ये पता होना चाहिए कि वो जिस company या organization या institute या site पे काम करते हैं तो वहाँ पर किती तरीकी ID काड का प्रचलन है कोई भी company अपने जरूत के हिसाब से ID काड का डिजाइन करती है और वहाँ आने वाले लोगों के हिसाब से ID काड देती है सामाने ता कोई भी company अपने संस्थान के लिए नीमने स्रेनियों में ID काड जारी करती है employee या associate ID काड ये ID काड कंपनी उनको देती है जो उस company में permanent काम करते हैं जिसको हम full time employee भी बोलते हैं नेक्स्ट है contractor या service provider ID काड ये ID काड उन लोगों को दिया जाता है जो उस company में service देने के लिए आते हैं जो उस company का employee नहीं होता है वागर उस company में permanently काम करने के लिए आते हैं जैसे उस company में security टीम काम करती है, housekeeping team काम करती है, electrician team काम करती है ऐसे बहुत सारे लोग काम करते हैं जो उस company में service देने के लिए आते हैं ऐसे ही लोगों को हम contractor या service provider करते हैं और उनको service provider ID card या contractor ID card देते हैं नेक्स्ट है visitor ID card जैसे नाम से जाहिर है visitor ID card उन वक्तियों को दिया जाता है जो company में निश्चित काम के लिए निश्चित समय के लिए आते हैं जैसे interview candidate हो, चाहे government officials हैं चाहे किसी employee के परिवार के सद्दे से आया हैं company में visit करने के लिए तो ऐसे लोगों को visitor कहा जाता है और इनको visitor ID card दिया जाता है इसके अलाबे भी company अपने जरुवत या operations के हिसाब से कुछ और ID card का परियोग करती है जैसे temporary ID card बहुत सारे company में temporary ID card का परियोग होता है temporary ID card का उपयोग तब होता है जब उस company में काम करने वाले full time employee अपना permanent ID card लाना भूल जाते हैं या किसी कारण वस उनका ID card loss या damage हो जाता है तो ऐसे समय के लिए और time being temporary ID card का परियोग किया जाता है दूसरा है client ID card Client का मतलब होता है ग्राहक कोई वेक्ति जब किसी company में website सम्वेदी कतिबोदियों के लिए विजिट करता है तो company उसे client बोलती है किसी भी company में client का मतलब बहुत होता है क्योंकि इससे उस company का website बढ़ता है और उसको ज़्यादा revenue मिलता है इसलिए company अपने आने वाले client के लिए अलग तरह का ID card के डिजाइन करती है ताकि उनकी पहचान हो और उनको किसी तरह की कोई तकलिफ ना हो इसलिए एक security guard को ये जानना बहुत जूरी है कि इसलिए एक security guard को ये जानना बहुत जूरी है कि उसके company में जहां वो काम करता हो कितने तरह के ID cards है ताकि वो duty के समय ID card पेने वे वेक्ति की पहचान कर सेके और ये जान सके वो वेक्ति किस purpose से और किस काम के लिए आया है जैसा मैंने पहले बताया एक security guard को पता होना चाहिए कि उसके company में कितने तरह के ID card का प्रयोग किया जाता है ID card चेक करने का जो पहला और मुख्य तरीका है वो है photo के साथ उस वेक्ति की पहचान दोस्तो ID card चेक करने के समय आपको बिल्कुल ध्यान रखना है और बहुत ही careful रणा है कि जो आवक्ति ID card पहना हुआ है उसका चेहरा और ID card में दिये हुए चेहरा दोनों एक समान है ऐसा कभी कभी हो सकता है कि वेक्ति का photo और चेहरा मैच ना करता हो हो सकता है कि उसका photo बहुत पुराना हो या घिज गया हो जिसके वज़े से उसका photo मैच नहीं कर रहा है तो ऐसे समय पे आप उनको बिल्कुल रोक सकते हैं और बोल सकते हैं कि सर आपका ID card का photo और आप मैच नहीं कर रहा है इसके बाद आपके company द्वारा बताए गए faded ID card या damage ID card के process को follow कर सकते हैं या अपने supervisor officer के मदद ले सकते हैं उनका guidance ले सकते हैं अगर company द्वारा जारी किये गए ID card में expired date का provision है तो जब आप ID card चेक करेंगे तो आपको ID card का expired date ज़रूद चेक करना चाहिए अगर expired ID card है ऐसे लोगों को तुरंत रोग देना चाहिए और आपके superior को inform करना चाहिए दोस्तो ID card चेक करने के समय आपको ये भी ध्यान देना है कि ID card में किसी तरह का छेड़चार तो नहीं किया गया जब तक आपका supervisor आके verify नहीं कर लेता इसके इलावा बहुत सारी कंपनियों में लैंड या ट्याक का भी प्रयोग होता है अलग-अलग ID card के टेगरी के लिए अलग-अलग design का या रंगों का लैंड याड का प्रयोग किया जाता है जैसे employee के लिए लाल, service provided के लिए blue, visitor के लिए green इस type से अलग-अलग लैंड याड की categories बनाई जाती है ऐसे मैं आपको ये सुनिश्चित करना है कि जो वेक्ती ID card पहन के है उसने सही color code का लैंड याड पहना है तो दोस्तो आप समझ गया होंगे ID card क्या होता है उनके क्या-क्या फायदे हैं कितने तरह के होते हैं और एक security card को ID card किस तरह से चेक करना चाहिए आसा है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो आप लाइक करें अपने दोस्तों के साथ share करें और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और notification bell को क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका notification आपको तुरंत मि के लिए आप अपना सुजाओ और feedback comment box में लिखकर मुस्तक पहुंचा सकते हैं मेरे चैनल में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद थैंक्यू